Hello everyone, welcome to PharmaRocks YouTube channel. PharmaRocks के यूट्यूब एजुकेशनल चैनल में आपका स्वागत है। In today's video lecture we will study in detail about the spinal nerves की जो 31 पेयर होती है SPINAL NERVES की, उसके बारे में हम डिटेल में स्टडी करेंगे कि ये हमारा specially part 8 video lecture है on this topic and today we will discuss in detail about the spinal nerves from central nervous system. कि जो हम डिटेल में स्टडी कर रहे हैं NERVOUS SYSTEM की और उसके रिलेटेड हम अलग-अलग उसके जो टॉपिक्स है उसको डिस्कस कर रहे हैं। और ये जो टॉपिक है हमारा आज का स्पेशली है रिगार्डिंग द SPINAL NERVES कि जो SPINAL NERVES की जिसके टोटल 31 पेयर्स होती है, जिसके अंदर हम उसके अलग-अलग कंपोनेंट्स हम देखें तो जब SPINAL CORD का हम CROSS SECTION लेते हैं तो उसके अंदर हमें GREY MATTER देखने को मिलता है, WHITE MATTER होता है। फिर WHITE MATTER के ऊपर की साइड जो, जो होता है पोर्शन वो हम कहते हैं DORSAL ROOT, और नीचे के जो साइड है वो VENTRAL ROOT। तो VENTRAL ROOT की ओर से भी, अ, SPINAL NERVES निकलती है, as well as dorsal root की ओर से भी SPINAL NERVES निकलती है, और वो फिर प्रॉपर प्रोटेक्टेड होती है हमारे VERTEBRAL COLUMN के अंदर। तो ये हमारा BRAIN की जो स्कल के अंदर प्रॉपर प्रोटेक्टेड है और उससे अंदर ये हमारा पूरा VERTEBRAL COLUMN और उसके अंदर रहा SPINAL CORD, और SPINAL CORD में से निकलती है हमारी अलग-अलग SPINAL NERVES। तो इसी को बारे में हम डिटेल में स्टडी करेंगे in this video lecture of SPINAL NERVES। तो this expert lecture by Amar sir, Mister Amar M Raval, B Pharm M Pharm in pharmaceutics, PhD pursuing, assistant professor and founder of PharmaRocks. Pursuing the PhD from Gujarat Technological University, Ahmedabad, Gujarat. So thank you friends for being a 1 lakh family of PharmaRocks. आप सभी के सपोर्ट के कारण PharmaRocks ने अपने 1 लाख से भी ज़्यादा सब्सक्राइबर्स कंप्लीट किए हैं और जिसके कारण यूट्यूब ने हमें सिल्वर बटन की जो यूट्यूब क्रिएटर अवार्ड है उससे सम्मानित किया है। तो आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद है कि आप सभी के सपोर्ट के कारण ही हमने ये अचीवमेंट को अचीव किया है। तो अपडेटेड रहिए फार्मा नॉलेज के साथ, इसलिए सब्सक्राइब करिए चैनल, प्रेस करिए bell icon and never miss any video of PharmaRocks. और PharmaRocks का ऐप भी अवेलेबल है, तो एक्सेस करिए study material, test series and video lecture on app PharmaRocks. तो लिंक्स हमने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको दे दी है।
तो NERVOUS SYSTEM की जो कॉम्प्लेक्स कलेक्शन है हमारे nerves का और neurons का, और उसके अंदर जो स्पेशलाइज सेल होते हैं जिसको हम कहते हैं NEURON, और वो ट्रांसमिट करते हैं signal between the different parts of the body. कि NERVOUS SYSTEM जो है हमारी बॉडी की, वो हमें जो प्रॉपर कॉन्शियसनेस देती है, हमें जो sensation होते हैं उसके लिए सेंसरी NEURON रिस्पॉन्सिबल है, और जो हम मूवमेंट करते हैं उसके लिए, अ, motor neurons प्रेजेंट होती है हमारे बॉडी के अंदर। तो NERVOUS SYSTEM दो पार्ट में सबसे पहले तो डिवाइड होता है, एक तो सेंट्रल NERVOUS SYSTEM कि जिसको हम CNS कहते हैं, और दूसरा पेरिफेरल NERVOUS SYSTEM। तो सेंट्रल NERVOUS SYSTEM में इंक्लूडेड है BRAIN और SPINAL CORD, और BRAIN और SPINAL CORD में से निकलती जो NEURON है वो बनाती है पेरिफेरल NERVOUS SYSTEM, और उसके अंदर मेन इंक्लूडेड है ये पेरिफेरल nerves। तो NERVOUS SYSTEM हमें प्रॉपर sensation देता है, एज वेल एज जो हमारे motor responses है वो जनरेट करने में काफ़ी हेल्प करता है। तो ये सभी को हमने डिटेल में सीखा है ऑलरेडी। उसके अलावा क्लासिफिकेशन भी डिटेल में हमने स्टडी की है। उसके बाद BRAIN के बारे में हमने अलग-अलग पार्ट्स के अंदर सीखा। तो प्रीवियस पार्ट्स के लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी, एज वेल एज आप आई बटन पे क्लिक करके भी प्रीवियस पार्ट्स जो है वो देख सकते हैं। तो ये BRAIN के बारे में सीखा हमने कि जो सेंट्रल NERVOUS SYSTEM के दो मेजर ऑर्गन्स हम कहे, एक तो BRAIN और दूसरा ये SPINAL CORD। तो SPINAL CORD का भी हमने पार्ट सेवन के अंदर डिटेल में स्टडी किया कि SPINAL CORD के अंदर क्या-क्या इंक्लूड होता है, उसका जो CROSS SECTION है उसके बारे में हमने डिटेल में स्टडी की। Also about the vertebral column, तो उसके बारे में भी हमने डिटेल में डिस्कस किया। तो अब जो हमारा मेन टॉपिक है आज का वो है SPINAL NERVES। तो SPINAL NERVES जो है वो प्रॉपर, अ, प्रोटेक्टेड होती है कि जो हमारा VERTEBRAL COLUMN और SPINAL CORD उससे निकलती है हमारी ये SPINAL NERVES। तो जो SPINAL CORD होता है वो काफ़ी लॉन्ग होता है कि यहाँ पे हम देख सकते हैं कि जो ब्रेन स्टेम से वो जो स्टार्ट होता है यहाँ पे हमारे कमर के पोर्शन तक रहता है, और उसके जो अलग-अलग हम रीजन्स कहे कि सर्विकल है, thoracic है, lumbar है और सैक्रल रीजन। तो अलग-अलग रीजन्स तक ये पहुंचता है। और उसका जो स्टार्टिंग हम कहें तो ब्रेन स्टेम की जो उसका स्टार्टिंग पॉइंट है and continue down almost to the bottom of the spine.
SPINAL CORD की जो कैरी करता है अलग अलग नर्व्स की जो कही जाती है spinal nerves and carry incoming and outgoing messages between the brain and the rest of the body. तो जो हमारे यहाँ पे समझो कि ये जो अलग अलग SPINAL NERVES निकलती है, आप देख सकते हैं कि यहाँ पे नाम लिखा है कि रेडियल नर्व्स है, मीडियन नर्व्स है, ulnar nerves, phrenic nerve, femoral nerve, sciatic nerve. तो ये सभी नर्व्स जो होती है वो अलग अलग हमारे ऑर्गन्स, ऑर्गन सिस्टम की ओर पहुँचती है और वहाँ से मैसेज कैरी करके हमारे ब्रेन तक पहुँचाती है और ब्रेन में से जो रिस्पॉन्स जनरेट होते हैं वो वापस जो है वो जो ऑर्गन और ऑर्गन सिस्टम की ओर पहुँचते हैं। तो जो इनकमिंग एंड आउटगोइंग मैसेजेस के जो परिवहन का हम काम कहें वो कहा जाता है रिस्पॉन्सिबल है ये हमारा NERVOUS SYSTEM के कारण, और उसमें ये सेंट्रल NERVOUS SYSTEM और उसमें से निकलने वाली ये अलग-अलग नर्व्स। तो जो SPINAL CORD में से जो neurons निकलती है, नर्व्स निकलती है, उसको हम कहते हैं SPINAL NERVES। तो SPINAL CORD की लेंथ में हम देखें तो SPINAL CORD start from the foramen magnum of the occipital bone, कि जो ओसिपिटल बोन है यहाँ पे अटैच होता है। ये वाले डायग्राम में देखो कि यहाँ पे ओसिपिटल बोन का रीजन, तो यहाँ से देखो ब्रेन स्टेम है और ब्रेन स्टेम जैसे ही खत्म होता है तुरंत हमारा SPINAL CORD स्टार्ट हो जाता है। सेम लाइक यहाँ पे भी देखिए ये SPINAL CORD और ये ओसिपिटल लोब और ओसिपिटल लोब के पास आया हुआ ओसिपिटल बोन। तो शुरुआत होती है SPINAL CORD की foramen magnum of the occipital bone to disc between first and second lumbar vertebrae, कि जो VERTEBRAL COLUMN का जो रीजन है वहाँ तक कि जो L1 और L2 जो हम कहते हैं कि ये है L2 और ये L1। तो आप देखिए L2 तक ये, अ, SPINAL CORD अवेलेबल है और उसके बाद L3 और L4 के पास वो अवेलेबल नहीं है, बिकॉज इसी के कारण जब आपको स्पाइनल, अ, फ्लूइड जो कनेक्ट करना होता है कि जो हम कहते हैं एपिड्यूरल स्पेस जो कहते हैं, अ, सब अराचनोइड स्पेस की, जहाँ से जब आपको, अ, सेरेब्रोस्पाइनल फ्लूइड कलेक्ट करना होता है तो इंजेक्शन यहाँ पे देते हैं आप, या फिर कोई मेडिकेशंस वगैरह देनी है तो भी हम L3 और L4 के बीच में यूजुअली इंजेक्शन देते हैं, जिससे वहाँ की जो neurons है वो डैमेज ना हो। बिकॉज समझो कि आप L1 और L2 के बीच में इंजेक्शन देते हो और गलती से वो नीडल समझो कि यहाँ पे लग जाती है कि जो स्पाइनल कॉर्ड है और वहाँ पे प्रेजेंट जो SPINAL NERVES डैमेज होती है तो काफ़ी कॉम्प्लिकेशंस हो सकते हैं। इसलिए एल थ्री और एल फोर या फिर नीचे के रीजन में आप इंजेक्शन दे सकते हैं या फिर वहीं से आप जो है वो पंचर करके मेडिकेशन वहाँ पे डिलीवर करवा सकते हैं या फिर वहाँ से कोई फ्लूइड आपको कलेक्ट करना है, सैंपल कलेक्ट करने हैं टेस्टिंग के लिए, तो वहीं से किए जाते हैं। तो VERTEBRAL COLUMN की जो हमारा मेन सपोर्ट देता है कि जो एक टाइप का बॉन्स है और उसके अंदर अलग अलग उसके रीजन, सर्विकल रीजन, thoracic है, लंबर है, सैक्रम है एंड कॉसिक्स। तो ये कॉलम जो है वो पूरा बॉन है और साथ ही साथ उसके साथ अटैच होते हैं लिगामेंट्स, वो भी एक एडिशनल प्रोटेक्शन देते हैं हमारी spinal nerves as well as spinal cord को। तो SPINAL CORD और जो VERTEBRAL COLUMN है उसके अंदर SPINAL CORD है और SPINAL CORD में से निकलती है हमारे SPINAL NERVES. तो ये आप देख सकते हैं कि ये उसका मेन सेंट्रल लाइन और उसमें से ये अलग अलग organs as well as organ system कि ये समझो कि हमारे हैंड के पोर्शन की ओर आ रही है ये सब, ये वाली, इवन जो हमारे शोल्डर्स होते हैं वहाँ पे ये जो neurons निकल रही है, कुछ जो है वो लंग्स के आसपास, फिर जो अंदर के इंटरनल ऑर्गन्स है वहाँ तक पहुँचती है, फिर रिप्रोडक्टिव ऑर्गन्स की ओर, फिर उससे नीचे लेग्स की ओर पहुँचती है। तो ये जो SPINAL NERVES सभी जगह पे फैली हुई है कि ये तो पोर्शन हम कहें तो ये ब्रेन और ब्रेन में से निकलने वाली क्रेनियल नर्व्स होंगी, बट ये जो SPINAL CORD का जो रीजन है उसमें से सभी जो SPINAL NERVES निकलती है वो अलग-अलग ऑर्गन, ऑर्गन सिस्टम और हमारे सभी बॉडी पार्ट्स की ओर वो पहुँचती है और उस मिक्स होती है, कुछ सेंसरी होती है और मोटर के दोनों मैसेजेस जो है वो रिले करती है, sensory as well as motor, और उसके रिलेटेड जो रिस्पॉन्स भी जनरेट करने में हेल्प करती है। तो ये हमने क्रॉस सेक्शन सीखा था कि जिसके अंदर हमने बात की थी कि पिया मैटर, अराचनॉइड मैटर और ड्यूरा मैटर कंबाइन होके तैयार करते हैं मेनिंजिस की जो थ्री लेयर्स है, कि जो आप देख सकते हैं कि जो रेड कलर है वो पिया मैटर है, अराचनॉइड मैटर की जो ब्लू कलर की लाइन है और जो ब्लैक लाइन है वो है ड्यूरा मैटर। तो पूरा जो SPINAL CORD का जो क्रॉस सेक्शन देखे तो सभी जगह पे ये तीन मैटर प्रेजेंट होते हैं और जिसको मेनिंजिस कहा जाता है। और मेनिंजिस एक लेयर है, एक मेम्ब्रेन है कि जो प्रॉपर प्रोटेक्शन भी देता है एज वेल एज सपोर्ट करता है spinal nerves as well as spinal cord को। तो इंग्लिश का जो एच होता है, वैसे सिंबल में हमें ये SPINAL CORD देखने को मिलती है और SPINAL CORD में से निकलती है SPINAL NERVES. कि आप देखो कि ये जो ब्लू कलर का लाइन से ब्लू वाली, ये वाली, तो ये एक SPINAL NERVES है और रेड वाला भी SPINAL NERVES है। पर दोनों में डिफरेंस क्या है कि जो ऊपर से ओर से जो निकल रही है, कि जो DORSAL ROOT कहा जाता है, वहाँ से निकलने वाली जो SPINAL NERVES है, उनका जो FUNCTION है वो स्पेशली सेंसरी है। यहाँ पे लिखा है कि सेंसरी neurons की जो ब्लू है वो है सेंसरी, और जो नीचे वाला जो रूट है कि जिसको हम कहते हैं VENTRAL ROOT, नीचे वाला कि जो रेड वाली SPINAL NERVE है, तो ये motor NEURON है। ये वाली कौन सी है SPINAL NERVE, ये मोटर है कि जो motor responses के लिए रिस्पॉन्सिबल है, और ऊपर वाली जो सेंसरी कि जो सेंसरी रिस्पॉन्सिस के लिए रिस्पॉन्सिबल होती है। तो ये खास आपको ध्यान रखना है कि सेंसरी और मोटर की जो DORSAL ROOT होता है कि जो ऊपर की ओर, और VENTRAL ROOT की जो नीचे की ओर। VENTRAL ROOT में ऑलवेज motor NEURON रहती है और DORSAL ROOT में से निकलने वाली हमेशा सेंसरी neurons होती है, वो आपको अच्छे से याद रखना है। तो वहाँ पे GREY MATTER है, WHITE MATTER, यह सब हमने सीखा था। फिर ये समझिए कि जो सेंसरी neurons है कि जो DORSAL ROOT से निकल रही है और वो क्या करती है, सेंसेशंस जो होते हैं कि समझो कि सेंसरी रिसेप्टर में से जो भी कोई रिस्पॉन्स आ रहे हैं वो कलेक्ट करेगी और वो लेकर जाएगी हमारे BRAIN की ओर। तो जो SPINAL CORD की जो SPINAL NERVES ही है ये सेंसरी NEURON, और दूसरे वर्ड में वो हम कह सकते हैं उसको SPINAL NERVE. तो उसका हम पाथवे देखें तो ये सेंसरी रिसेप्टर से आ, उसका मैं ये एरो बताऊँ वो डायरेक्शन में वो जो है वो सेंसेस की इंफॉर्मेशन कैरी करेगी और पहुंचाएगी यहाँ पे BRAIN तक। तो ये सेंसरी रिसेप्टर और वहाँ से निकली ये SPINAL NERVES जिसको SPINAL NERVE NEURON भी कहते हैं, DORSAL ROOT से CNS के अंदर एंटर करेगी और आगे वो SPINAL CORD के अंदर ट्रैवल करके पहुंचेगी हमारे BRAIN की ओर। BRAIN में उसके रिलेटेड तुरंत जनरेट होगा कोई रिस्पॉन्स।
तो सबसे पहले तो क्या होगा, सेंसरी ने एक मैसेज रिले किया, वो मैसेज लेकर सेंसरी NEURON पहुंचती है ब्रेन की ओर। ब्रेन ने वो इंफॉर्मेशन को प्रॉपर इंटरप्रिटेशन किया और उसके रिलेटेड रिस्पॉन्स जनरेट करके दूसरी वाली जो लाइन पे हम देखें तो ये ये डायरेक्शन में ये जो neurons जा रही है वो है motor NEURON. ये भी एक SPINAL NERVE ही है। और ये देखिए अब नीचे वाला जो रूट है कि जो हम कहते हैं VENTRAL ROOT, VENTRAL ROOT से ये जो motor NEURON आगे ट्रैवल करके पहुंच रही है motor NERVE के एंडिंग की ओर। तो समझो कि यहाँ पे आपको कोई बाइट हुआ है, कोई बर्निंग हुआ है या फिर कोई इंसेक्ट बाइट किया है, तो तुरंत आपको ये यहाँ पे पता चलेगा और उसके रिलेटेड आपके मसल्स मूवमेंट करेंगे कि तुरंत हमारा लेग्स की मूवमेंट होगी, यहाँ पे समझो कि हाथ है तो हाथ की मूवमेंट होगी, जो भी आपका ऑर्गन है उसके रिलेटेड उसके मोटर रिस्पॉन्सेज आपको देखने को मिलेंगे। तो इस तरह से हमारी SPINAL NERVES जो है वो अपना काम करती है कि सेंसरी रिसेप्टर से रिस्पॉन्स लेकर जाती है, DORSAL ROOT से एंटर होके वह पहुंच जाती है ब्रेन की ओर, और ब्रेन से आकर SPINAL CORD में ही ट्रैवल करेगी, बट सेंट्रली फिर जो नीचे का जो डोर्सल के सामने वाला जो रूट की जो हम कहते हैं VENTRAL ROOT, वहाँ से रिस्पॉन्स जो है वो motor nerves के एंड तक लेकर जाएगी। तो उसका जो डिसेंडिंग ट्रैक है कि जिसको कैरी करता है motor impulses away from the brain, and lastly that is the central canal कि जो जिसके अंदर होता है सेरेब्रो स्पाइनल फ्लूइड। तो ये हमने डिटेल में जो मैंने अभी आपको समझाया। तो SPINAL NERVES की जो मिक्स नर्व्स कही जाती है कि जिसके अंदर मोटर भी है एंड सेंसरी भी है, and autonomic signals between the spinal cord and the body, कि SPINAL CORD और बॉडी के बीच में जो सिग्नल्स है वो कंप्लीटली वो पहुंचाती है। कि यहाँ पे हम देखें हाइलाइटर से अब देखते हैं तो ये है SPINAL CORD, उसमें से निकलने वाली टोटल 31 पेयर ऑफ ये SPINAL NERVES. तो ये SPINAL NERVES हमारे सभी ऑर्गन्स तक पहुंचती है, सभी हमारे ऑर्गन सिस्टम तक पहुंचती है, हमारे बॉडी के सभी जो पार्ट है वहाँ तक ये पहुंचती है। लाइक ये SPINAL CORD के जो सर्विकल प्लेक्सिस में से निकलने वाली सी वन से सी एट वाली neurons जिसको हम सर्विकल कहते हैं, उसके बाद thoracic T one to T twelve, फिर लंबर, सैक्रल। तो आप देख सकते हैं और उसी में से ये ब्रांचेस निकलती है कि लाइक रेडियल नर्व्स आप यहाँ पे देख सकते हैं, मीडियन नर्व्स है कि जो यहाँ पे शोल्डर के रीजन में आ रही है, फिर ये जो हमारे लंग्स के आसपास ये इंटरकोस्टल नर्व्स है, अल्नार नर्व्स वगैरह पहुँच रही है, फ्रेनिक नर्व्स की जो लंग्स के आसपास है, फीमोरल NERVE की जो हमारा लेग्स के पोर्शन के पास, उसके बाद ये हम कहें तो साइटिक नर्व्स। तो ये अलग अलग नर्व्स अलग अलग हमारे पार्ट्स तक पहुंचेगी और मोटर एंड सेंसरी रिस्पॉन्सेस को कलेक्ट करके प्रॉपर जो है वो हमें sensation देती है, हमें मोटर मूवमेंट देती है। तो spinal nerves is a mix nerves which carry the motor, sensory and autonomic signals between the spinal cord and the body. And in the human body there are 31 pairs of spinal nerves, one on each side of vertebral column. कि जो हमारा VERTEBRAL COLUMN है उसके दोनों साइड में वो प्रेजेंट होती है। तो ये है DORSAL ROOT की जो ऊपर वाला रूट, और जो नीचे वाला जो रूट है उसको हम कहते हैं VENTRAL ROOT, कि मैंने अभी ऑलरेडी आपको वो समझा दिया है। तो ये GREY MATTER, ये वाला WHITE MATTER, तो यहाँ से देखिए ऊपर से भी ये SPINAL NERVES निकल रही है कि जो दिखाया है ये वाली, तो ये SPINAL NERVES. Same like that नीचे का जो VENTRAL ROOT है वहाँ से भी ये SPINAL NERVES निकल रही है। तो ये डोर्सल रेमस और वेंट्रल रेमस की जो आगे जाके उसकी अलग-अलग ब्रांचेस तैयार होगी। तो ये वाला आप कंप्लीटली लोकेशन देख सकते हैं कि SPINAL NERVES का समझो कि आप ऊपर से देखते हैं, साइड में क्रॉस सेक्शन को डिटेल में स्टडी करते हैं, तो ये वाला जो ब्लू रीजन आप देख सकते हैं ये है SPINAL NERVE. वर्टिब्रल बॉडी आप देख सकते हैं कि जो पूरा VERTEBRAL COLUMN का ये बॉडी है कि जो एक टाइप के हमारे बॉन्स है कि जो प्रोटेक्ट करते हैं SPINAL CORD को। ये हो गई आपकी SPINAL NERVES. उसके आप देख सकते हैं कि ये ऊपर वाला रूट DORSAL ROOT कि ये ऊपर की साइड है, नीचे की साइड का जो रूट है वो है VENTRAL ROOT, और ये जो है वो दोनों साइड निकल रही है, एक यहाँ पे भी DORSAL ROOT है, यहाँ पे भी VENTRAL ROOT है, तो दोनों साइड, बिकॉज हमारे बॉडी के आप देखिए तो दो लेग से हमें, दो हैंड से, मतलब कि पूरा बॉडी हमारा दो पार्ट में कंप्लीटली जो है वो फैला हुआ है, तो दोनों साइड जो है वो प्रॉपर neurons पहुँचती है।
तो उसका मेनिंजिस देख सकते हैं हम कि ये पूरा मेनिंजिस का लेयर कि जो उसके अंदर टोटल तीन लेयर है मेम्ब्रेन के अंदर, फिर ये GREY MATTER और ये WHITE MATTER. ये स्पिनियस प्रोसेस कहा जाता है। फोरामेन की जो फील्ड विथ एडिपोज टिश्यू, कि यहाँ पे एडिपोज टिश्यू होती है, ये वाला बॉन और ये एडिपोज टिश्यू की, जिसके कारण बॉन का डायरेक्टली प्रेशर ये SPINAL CORD पे ना पड़े। बीच में जो एडिपोज टिश्यू हो रही कि जो फैट वाली है कि जो उसको प्रॉपर, अ, एक सपोर्ट देती है। और फोरामेन ट्रांसवर्सम, डिस्क एन्युलस, न्यूक्लियस पल्पोसिस कि ये जो सेंट्रल वाला पोर्शन है न्यूक्लियस पल्पोसस। तो इस तरह से आप SPINAL NERVES का एग्जैक्ट लोकेशन देख सकते हैं इन द VERTEBRAL COLUMN की जो VERTEBRAL COLUMN को हम, अ, कंप्लीटली CROSS SECTION ले विथ VERTEBRAL COLUMN, तो इस तरह से ये देखने को मिलता है। इसलिए आप देखो कि प्रॉपर उसको प्रोटेक्शन मिला है हमारी SPINAL NERVES as well as SPINAL CORD को। आगे सीखते हैं अब कि this nerve fiber are grouped into the nerve tract based on their function. Ascending tract such as dorsal column and, uh, spinothalamic tract carry the sensory impulses to the brain. कि जो हम डोर्सल की बात कर रहे हैं, DORSAL COLUMN, कि उसमें से हमेशा जो SPINAL NERVES निकलती है उसको हम कहते हैं अफेरेंट्स, कि जो अफेरेंट सेंसर इंफॉर्मेशंस को कैरी करती है, और जो VENTRAL ROOT है नीचे वाला वो हमेशा इफेरेंट सिग्नल्स की जो motor रिस्पॉन्सेस के लिए ज़रूरी है। तो टोटल 31 पेयर्स को आप अच्छे से याद रखिए। एक आठ है cervical, 12 thoracic, 5 lumbar, 5 sacral and 1 coccygeal. तो 12 और 8 20, 20 और 5 25, 30 और this one total 31 SPINAL NERVES। तो यहाँ पे देखिए ये सी वन से लेकर सी एट तक की जो सर्विकल है। उसके बाद ये आप VERTEBRAL COLUMN के जो नंबरिंग काउंट करेंगे तो 1 2 3 की जो thoracic वर्टिब्रे हम कहते हैं तो वहाँ पे टोटल ये 12 है टी ट्वेल्व तक, तो वो thoracic SPINAL NERVES कही जाती है। उसके बाद L one, L two, L three और एल फोर और एल फाइव के जो कही जाती है लंबर नर्व्स या फिर लंबर SPINAL NERVES। फिर ये जो सैक्रल का जो पोर्शन है वहाँ पे टोटल 5 कि जो सैक्रल SPINAL NERVES और उसके नीचे एक कॉक्सिजिल जो रहती है SPINAL NERVES. किस तरह से टोटल 31 पेयर कंप्लीट होती है, क्योंकि ये हमेशा पेयर में रहती है, एक लेफ्ट साइड की ओर और एक राइट साइड की ओर। Each pair connect the spinal cord with a specific region of the body. कि SPINAL CORD को स्पेसिफिक रीजन के साथ वो कनेक्ट करती है। Near the spinal cord each spinal nerves branches into the two roots. कि दो रूट्स जो निकलते हैं, एक लेफ्ट साइड और राइट साइड, और उसकी भी बहुत सारी अलग अलग ब्रांचेस निकलती है और वो हमारे ईच एंड एवरी ऑर्गन और ऑर्गन सिस्टम की ओर पहुंचती है। तो each spinal nerve is a mix nerve from the combination of the nerves fibre from dorsal and ventral root, की जो हमने ऑलरेडी डिस्कस कर लिया अभी। DORSAL ROOT is a afferent and sensory root. This is your very very most IMP question. ये वाला जो है मैं कहूँ तो मोस्ट आईएमपी पॉइंट है आपके लिए मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन के लिए कि the dorsal root is the which of the following root. It is a afferent sensory root and carries the sensory information to the brain. कि जैसे हम कहते हैं कि एक अप जाने के लिए रास्ता है और एक डाउन के लिए है, तो ये समझ लो कि ये सेंसरी है वो ब्रेन की ओर जा रहा है रास्ता, कि अलग-अलग ऑर्गन्स की जो सेंसरी रिसेप्टर से ब्रेन की ओर पहुंचता है, कि जो ऑफेरेंट कहा जाता है, और जो DORSAL ROOT जो है कि जो ऊपर का है, मैं ऑलरेडी मैंने अभी भी आपको बताया कि ये ऊपर वाला डोर्सल ऑलवेज जो ऑफेरेंट कहा जाता है कि जो सेंसर इंफॉर्मेशंस को कैरी करता है टू द ब्रेन. और सेकंड वाला कि जो हम कहते हैं इफेरेंट, कि जो VENTRAL ROOT, कि जो नीचे वाला रूट की जो इफेरेंट सिग्नल्स को कैरी करता है फ्रॉम द ब्रेन, कि ब्रेन से आता है और वो पहुंचता है अलग-अलग ऑर्गन्स की ओर। Outside the vertebral column the nerve divided into branches, अलग-अलग ब्रांचेस के अंदर ये नर्व्स डिवाइड होते हैं। तो जैसे अभी हमने समझा कि ये सेंसरी रिसेप्टर, तो सेंसरी रिसेप्टर से आप डायरेक्शन देखें कि यहाँ पे पहला पॉइंटर है मिला, तो इस तरह से ये डायरेक्शन के अंदर इम्पल्सिस सेंसरी NEURON जाएगी ये DORSAL ROOT से होकर कि ये जो ऑफेरेंट है और वो जा रही है ब्रेन के अंदर, तो ये ब्रेन के अंदर पहुंच गई। अब ब्रेन से वो रिस्पॉन्स लेकर आ रही है कि जो मोटर है, और वो हम देखें तो नीचे वाले मोटर की जो डोर्सल ऊपर वाला और नीचे वाला जो VENTRAL ROOT से वहाँ से निकलकर पहुँचती है यहाँ। motor nerve ending तक ये पहुँच गई। तो ये है उसका पूरा पाथवे की जो अब आपको इजीली समझ आ गया होगा। तो SPINAL NERVES के जो FUNCTION हम देखें तो मोटर इम्पल्सिस कैरी करता है, सेंसरी, ऑटोनॉमिक इंफॉर्मेशन से कि जो हमारी ऑटोनॉमिक NERVOUS SYSTEM रिलेटेड कि जो समझो कि हमारे लंग्स से कार्डियक रीजन है, किडनी का पोर्शन है, रिप्रोडक्टिव ऑर्गन से हमारे, तो सभी की ओर अपने motor responses as well as sensory as well as autonomic informations को अच्छे से कैरी करता है between the brain and the spinal cord and the rest of the body, कि एक ब्रेन एंड SPINAL CORD की जो CNS बनाती है और फिर पेरिफेरल NERVOUS SYSTEM। तो SPINAL NERVES की जो पूरे बॉडी, क्योंकि ब्रेन में से निकलने वाले क्रेनियल नर्व्स तो हमारे जो चेहरे के आसपास ही फैली हुई है सब, बट पेरिफेरल नर्व्स जो तैयार होती है ये सब मिल, SPINAL NERVES मिलकर, तो ये सभी ऑर्गन, ऑर्गन सिस्टम, सभी बॉडी पार्ट्स की ओर पहुँचती है ये SPINAL NERVES। तो ये टेबल आपको सीखना है, वेरी वेरी मोस्ट आईएमपी। तो सी वन से सी सिक्स वाली जो है वो नेक के रीजन में होती है, जिसको कहा जाता है नेक फ्लेक्सर्स। यहाँ पे आप देखिए कि ये जो C one, C two, C three, C four, C five and C six. तो आप देखिए ये जो नेक्स की जो पोर्शन है वहाँ की ओर एज वेल एज ये जो हमारे कुछ शोल्डर्स के पोर्शन है वहाँ पे भी वो प्रेजेंट है। उसके अलावा C one and T one, तो नेक एक्सटेंसर्स का जो रीजन है हमारा वहाँ पे सी वन और ये टी वन वाली कि ये पीछे की ओर आप देखेंगे तो नेक का जो एक्सटेंसर्स का जो रीजन है कि जो नीचे की ओर नेक का पोर्शन वहाँ पे टी वन भी अवेलेबल होगी। उसके अलावा C three, C four and C five जो SPINAL NERVE है वो सप्लाई करती है और डायाफ्राम को proper impulses as well as the उसके रिलेटेड जो रिस्पॉन्स होते हैं वो, एंड मोस्टली सी फोर की जो हमारा डायाफ्राम की ओर पहुँचती है। C five and C six कि जो हमारा शोल्डर हम मूव कर पाते हैं। तो आप देखिए यहाँ पे C five and here that is a C six दोनों साइड यहाँ पे भी एक सी फाइव सी सिक्स तो यहाँ से आएगी तो ये हमारा शोल्डर का जो पोर्शन एज वेल एज जो हमारे आर्म्स हम कहते हैं एक्सटर्नली रोटेट द आर्म्स की जो हम हमारे हैंड्स की जो मूवमेंट कर पाते हैं, हमारे जो हैंड्स है, हमारे आर्म है, वो हम हिला सकते हैं। तो ये सी वन से लेकर सी सिक्स का जो पूरा रीजन की जो शोल्डर हम कहें नेक का पोर्शन हमारे जो आर्म्स है, फिर हमारे एल्बो की जो हम बाइसेप्स कहें रेज द आर्म की हम आर्म्स को ऊपर ले जा सकते हैं, नीचे लाते हैं। तो रेज द आर्म की जिसको डेल्टॉइड कहते हैं और फ्लेक्स एल्बो की जिसको बाइसेप्स कहते हैं। तो वहाँ पे C five and six six और सी सिक्स स्पेशली इन्वॉल्व है। Rotation of our arms move the shoulder raise the arm उसके लिए C five and C six दोनों काम लगती है। C three C four and C five diaphragm की ओर है। आगे जानते हैं अब सी सिक्स और C seven extend the elbow की जो हमारा एल्बो एक्सटेंड होता है। Wrist tricep and wrist extensor and pronate wrist. तो आप यहाँ पे देखिए कि जो हमारे सी सेवन की जो हमारी व्रिस्ट का जो पोर्शन हम कहते हैं, उसके एक्सटेंसर्स वहाँ तक पहुँचती है वो SPINAL NERVES. फिर C seven and C eight flex wrist supply small muscles of the hand कि जो हैंड के जो स्मॉल मसल्स है वहाँ पे भी सप्लाई करती है। सी सेवन सी एट ये देखो हमारे हैंड के सभी पोर्शंस के और सी एट पहुँच रही है। अब बात है टी वन की, तो टी वन से लेकर T six, T one, T two, T three, T four, T five and T six की जो thoracic SPINAL NERVES कही जाती है कि intercostal and trunk above the waist. यहाँ पे देखिए T two, T three, T four, T five, T six above the waist कि जो हमारा वेस्ट का जो पोर्शन है उसके अबव इंटरकोस्टल एंड कि जो हमारा ट्रंक कहा जाता है। उसके बाद टी सेवन आप देखो तो एब्डोमिनल जो मसल्स है वहाँ की ओर, और ये जो हमारे स्टमक का जो पोर्शन है उसके रिलेटेड ऑर्गन्स वहाँ की और बाकी की जो thoracic SPINAL NERVES पहुँचती है। फिर अब बात करें एल वन और एल फोर की, तो फ्लेक्स हिप जॉइंट है, उसके बाद एल वन देखिए आप, L one, L two, L three, L four की जो लेग्स का जो पोर्शन आप देखें, हिप्स का पोर्शन का है वहाँ तक पहुँचती है। फिर L two, L three, L four adduct the thigh, extend toward the legs and the knee, कि जो नी का जो पोर्शन है कि नी जॉइंट्स हमारे होते हैं वहाँ पे एल टू, एल थ्री और एल फोर की जो SPINAL NERVE है वो वहाँ तक पहुँचती है। उसके बाद एल फोर, एल फाइव और एस वन की abduct thigh, flex legs, knee की जो हमारी हैमस्ट्रिंग्स कहते हैं हम, वहाँ तक आती है। फिर डॉर्सीफ्लेक्स फुट की जो टिबियालिस एंटेरियर पोर्शन है and extend toward the toe, यहाँ पे आप देख सकते हैं एस वन कि जो हमारे टो का जो पोर्शन है वहाँ पे एज वेल एज जो फ्लेक्स लेग का जो पोर्शन का है वहाँ तक पहुँचती है। फिर L five, S one and S two extend the leg at the hip, gluteus maximum जो हम कहते हैं maximus, flex foot and flex toe की ओर पहुँचती है। तो ये हमारे total 31 pairs of SPINAL NERVES और उनके डिटेल फंक्शन। तो काफ़ी मोस्ट आई पे क्वेश्चन आपके लिए। इन शॉर्ट हम कहें तो कोई ए, कोई भी ऐसा पार्ट बाकी नहीं रहता कि जहाँ पे ये SPINAL NERVES पहुँचते ना हो, और काफ़ी इंपॉर्टेंट है हमारे बॉडी के अंदर ये, और ये सभी आगे जाके पेरिफेरल NERVOUS SYSTEM की जो अलग-अलग फंक्शंस है उसके अंदर ये हेल्प करती है। तो बाकी के पॉइंट्स हम अब डिस्कस करेंगे नेक्स्ट वीडियो लेक्चर की जो हमारा पार्ट 9 होगा regarding the nervous system. Till then join करिए व्हाट्सएप ग्रुप, सब्सक्राइब करिए चैनल, यूज़ करिए PHARMAROCKS, Android app on Google Play as well as Apple iPhone app on App Store, access study material, test series and video lecture. So good luck and all the best.